दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 48 वोल्ट 12 AH battery के बारे में। ये वाला जो battery आप लोग देख रहे हो, ये 48 वोल्ट 12 AH और 12000 mAh का battery. ये battery आपका lithium iron phosphet battery है, मतलब कि सिंपल से बोलूँ तो L I F E P O four battery, ठीक है। अभी चलिए ये battery को आपको पूरा अच्छे से दिखाता हूँ। एंड इस battery का ये वाला टर्मिनल वायर है, देख सकते हैं आप लोग। इधर पे जो कनेक्टर इस्तेमाल किया गया है वो एक्स टी सिक्सटी कनेक्टर है एंड इसके साथ एक्स टी सिक्सटी कनेक्टर का एक फीमेल कनेक्टर भी प्रोवाइड किया रहता है। तो battery के साथ देखिए ऐसा स्टिकर रहता है और ये battery है आपका myinnovation.in का battery. battery के ऊपर क्यू आर कोड रहता है। तो अभी हम लोग इस क्यू आर कोड को स्कैन करेंगे। स्कैन करने के लिए सिंपल से हम लोग कैमरा ओपन करके इसको फोकस करते हैं। अभी चलिए आ गया। तो क्यू आर कोड के अंदर देखिए ये लिखा हुआ है कि कंपनी ने myinnovation है, इसका ऑर्डर आईडी एक लिखा हुआ है five thousand one hundred four, purchase date है, वारंटी है एंड चार्जर। इसके बारे में हाँ मैंने चार्जर भी लिया है इधर से। तो चार्जर के बारे में डिटेल्स है। उसके बाद लिखा है battery specification fifteen S two P. तो दोस्तों इधर पे फिफ्टीन एस का मतलब होता है कि फोर्टी एट वोल्ट का एक टेक्निकल टर्म फिफ्टीन एस होता है, मतलब कि पंद्रह पीस battery इधर पे इस्तेमाल किया गया है, मतलब सीरीज में। एंड टू पी मतलब पैरेलल पे सिक्स थाउजेंड एम एच का दो battery होता है, तो हम लोगों का बारह एच बनता है एंड फिफ्टीन एच से फोर्टी एट वोल्ट बनता है, तो forty eight volt twelve H का तो लंबा होना चाहिए, मगर इसको दो सेपरेट सेगमेंट में डिवाइड शायद किया गया, जिसके कारण से दो सीरीज बन रहा है। एंड ये battery दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हल्का है, मतलब कि अगर सेम आप एक लेड एसिड battery पकड़ लो जहाँ पे आपका फोर ट्वेल्व एच का four piece lead acid battery इस्तेमाल करना होता है तो बहुत हेवी होता है, मगर ये आपका बहुत लाइट वेट है एंड इसको आप इजीली कैरी भी कर सकते हो, चाहे तो आपके स्कूटर या टोटो से निकाल भी सकते हो। ये मेरा वेट मशीन है जहाँ पे मैक्सिमम मैं टेन के जी तक वेट कर सकता हूँ। तो चलिए देखते हैं इस battery का वेट कितना दिखाता है। तो battery का वेट देखिए 4.7 केजी या फिर 4.8 केजी पकड़ सकते हो। तो battery कितना ज़्यादा हल्का है आप लोग समझ सकते हो। अभी चलिए battery का डायमेंशन देखते हैं। इधर पे देखिए battery का जो लंबाई है करीब आपका 28 सेंटीमीटर के करीब है। battery का जो हाइट है वो आपका 7.5 सेंटीमीटर है एंड battery का जो चौड़ाई है इधर पे वो है आपका 14 सेंटीमीटर। तो बहुत ही छोटे साइज के अंदर ये 12 इंच का battery बन जाता है।
अभी बात करेंगे इसके चार्जर के बारे में। तो चार्जर देखिए ये वाला है, ये ईवी चार्जर है, मतलब कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल वाला चार्जर सिंपल से। एंड मज़े की बात है कि ये मेड इन इंडिया है। तो चार्जर जो हम लोग का 48 वोल्ट के लिए जो चार्जर है वो 54.6 वोल्ट का होता है एंड ये वाला चार्जर आपका 6 एम्पियर रेटेड है, मतलब कि फास्ट चार्जिंग है। एंड पकड़ सकते हैं ये वाला battery आपका 12 एच का हुआ, चार्जर 6 एम्पियर का, तो ओनली टू आवर्स में ये battery आपका फुल चार्ज हो जाएगा। अभी दोस्तों कभी कभी टू आवर्स से थोड़ा सा ज़्यादा टाइम भी लग जाता है, लाइक दस पंद्रह मिनट डिपेंड करता है। ऑन एन एवरेज आपका दो घंटे में battery फुल चार्ज, मतलब quite fast, very fast charging system. तो अभी देखिए चार्जर में जो मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगा, एक फ्यूज़ का एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन दिया हुआ रहता है। ये वाला जो फ्यूज़ प्रोटेक्शन इसका आप निकल सकते हो ऐसे, अगर ये फ्यूज़ टूट जाए तो इसके साथ एक एक्स्ट्रा फ्यूज़ प्रोटेक्शन भी दिया हुआ रहता है। मतलब कि चार्जिंग के टाइम चार्जिंग के टाइम अगर कोई भी गड़बड़ हो तो आपका battery डैमेज नहीं होगा एंड आपका charger and battery both safe रहेगा। अभी देखिए बस यही नहीं, इसके साथ आपका इंडिकेटर मिलता है। फुल चार्ज का इधर पे रेड इंडिकेटर है एंड चार्जिंग के टाइम पे ग्रीन इंडिकेटर होता है। तो इंडिकेटर से आप इजीली समझ पाएंगे कि कब battery का चार्जिंग फुल हो गया है। एंड बस वही नहीं, सपोज आप चार्जिंग पे लगा के भूल गए हो, एक दो घंटे से फुल चार्ज हो के रखा है, तब भी कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये वाला चार्जर खुद ब खुद ऑटो कट ऑफ हो जाता है। तो आप सपोज दो घंटे की जगह पे चार घंटे पे रखे रखेंगे अगर चार्जर से कनेक्टेड, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। चार्जिंग फुल होने पर ये चार्जर ऑटोमेटेड चार्जिंग को बंद कर देता है, ठीक है। तो देख सकते हैं ये चार्जर, इसके साथ आपका ये एसी थ्री पिन प्लग है एंड ये इसका सॉकेट वगैरह सब कुछ रहता है इसके अंदर, ठीक है। एंड और एक इम्पॉर्टेंट बात, मुझे बहुत सारा कमेंट आता है कि बैकअप कितना मिल सकता है। तो अगर आपका जो मोटर है वो 48 वोल्ट एंड 250 वाट का हुआ, 250 वाट का, तो 12 एच battery के battery से आपको अप्रॉक्स 20 से 25 किलोमीटर तक माइलेज मिल जाएगा। अभी दोस्तों ये बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है आपका रोड कंडीशन के ऊपर, आपका मोटर ओरिजिनल वाटेज, इन सब के ऊपर। मगर अगर 250 वाट्स हो एंड सिंगल इंसान उसको चला रहा होगा तो 20 टू 25 किलोमीटर तक आपको माइलेज इसमें मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वाला battery एंड चार्जर आपको परचेस करना है तो इस, इससे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो myinnovation.in Sayan Dalal and ये है इन लोगों का contact number, mobile number, WhatsApp number, दोनों नंबर पे आप लोग कॉल कर सकते हो। एंड ये वाला स्पेशल डिस्काउंट कूपन कार्ड है, आप लोग याद रख दीजिए, बम्पर डिस्काउंट कार्ड। इसका अगर इस्तेमाल करेंगे तो आपको 5% तक डिस्काउंट मिल सकता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्दी मिलूंगा नया एक्साइटिंग वीडियो के साथ। चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे इंटरेस्टिंग चीज़ें जानने के लिए। Bye bye.